तो एडजस्टमेंट हमने उसे बोला है जो कि हमें विजुअल है। सर विजुअल है से क्या मतलब है एडजस्टमेंट का? जैसे आप सभी ने अभी तक क्या देखा है कि ये क्या है, ट्रायल बैलेंस। और एडजस्टमेंट हमने जितने भी क्वेश्चन किए हैं कहाँ मिला है हमें, ट्रायल बैलेंस के बाहर। तो इसको क्या नाम दिया था, एडजस्टमेंट। टॉपिक क्या है हमारा, हिडन एडजस्टमेंट। अब आपको ट्रायल बैलेंस के बाहर कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि देखने को नहीं मिलेंगे। तो सर कहाँ मिलेंगे, ट्रायल बैलेंस के अंदर। ऐसा मत समझ लेना क्वेश्चन पेपर में ही नहीं होगा, उसमें तो होगा लेकिन ट्रायल बैलेंस के अंदर होगा। सर ऐसा कौन सा एडजस्टमेंट सिखाने वाले हो जो कि ट्रायल बैलेंस के अंदर हो और हमें पता ना चले, तो वो है हमारा लोन। आपने कभी ट्रायल बैलेंस में लोन देखा है? देखा हुआ है लोन? नहीं देखा ट्रायल बैलेंस में लोन आपने देखा है। लाइबिलिटी में भी हो सकता है, डेबिट में भी और क्रेडिट में भी हो सकता है। और इसके आगे अभी तक परसेंटेज वाला पॉइंट हमने किया नहीं है। क्या लोन के आगे ऐसा परसेंटेज देखा है आपने कभी? नहीं देखा। तो आज समझ लो, जब कभी भी लोन लिखा हो ना अकेला, तो इसके आगे ये परसेंटेज होता है, तो इसका मतलब होता है, जैसे कि मान लो एक लाख रुपए का लोन है, इसका मतलब है कि एक लाख रुपए पे दस परसेंट हमें ब्याज देने हैं। समझ में आई बात आपको? तो लोन के आगे अब अक्सर आपको पता ही क्या देखने को मिलेगा, परसेंटेज। और इस परसेंटेज का मतलब क्या होता है, इंटरेस्ट। इंटरेस्ट जो हमें पेड करना है, किसको पेड करना है इंटरेस्ट? जिससे लोन लिया है, बैंक हो सकता है और अदर भी हो सकता है हमारा, ठीक है ना। तो सर यहाँ पे जो परसेंटेज है ना, इसका मतलब हमें इंटरेस्ट देना होता है। तो इंटरेस्ट दिया या नहीं दिया ये हम देखेंगे। अगर मैंने यहाँ पे लिखा है सपोज करो इंटरेस्ट, तो इंटरेस्ट हमारे लिए क्या होगा, खर्चा या इनकम? खर्चा, क्योंकि देना है ना, लोन क्रेडिट में है तो इसका मतलब ब्याज देना होगा, लेकिन लोन होता है डेबिट में तो ब्याज लेना होता। तो इंटरेस्ट क्वेश्चन में कहीं भी इंटरेस्ट अगर नहीं दिया तो इसका मतलब है हमने इस लोन पे ब्याज का पेमेंट नहीं किया है। और जब आपने interest on loan का पेमेंट ही नहीं किया तो यू हैव टू पे, आपको पे क्या करना पड़ेगा, करना पड़ेगा। तो कैलकुलेट कर लेंगे, बताओ कितना कितना आएगा इसका, एक लाख का दस परसेंट क्या दस हजार। दस हजार हमें क्या करना पड़ेगा? पेमेंट करना पड़ेगा। और ये अभी तक किया नहीं है, मैं क्या वर्ड यूज कर रहा हूं? पेमेंट करना पड़ेगा। तो क्या माने इसे? आउटस्टैंडिंग लाइबिलिटी। क्या मानेंगे इसे? आउटस्टैंडिंग। तो हो गया ना एडजस्टमेंट ये। तो इसीलिए मैंने इसका टॉपिक का नाम लिखा है हिडन एडजस्टमेंट, यानी आपको इस एडजस्टमेंट के बारे में अलग से जानकारी ना देके ट्रायल बैलेंस के अंदर ही आपको दे दिया जाएगा। पहचान लोगे ना कि इसके ऊपर एडजस्टमेंट है और ये किसकी बात कर रहा है? सिर्फ और सिर्फ बात हम कर रहे हैं interest on loan. हम दोनों बात करेंगे, या तो लोन हमने दिया हो या लोन हमने लिया हो, दोनों बातें करेंगे। तो चलिए देखिए कैसे होगा, नहीं होगा, कितने टाइप के हो सकते हैं वो भी देखेंगे। तो यहां पे मैं दो पार्ट में डिवाइड कर देता हूं, और ये वो एडजस्टमेंट है ना जो कि बच्चे हमेशा भूल जाते हैं। भूल जाते हैं मतलब नजर ही नहीं आता ये देखने में, तो रह ही जाता है, अरे ये तो रह गया। तो इसके अंदर या तो हो सकता है हमने लोन क्या हो किया हो, लोन बताइए गिवन या टेकन वाला पहले ले लेते हैं, है ना। लोन टेकन किया हो, टेकन किया, टेकन का मतलब कर्जा है या एसेट्स है? अच्छा, लोन लोगे और एसेट्स बनेगा, लोन लोगे तो क्या बनेगा? लाइबिलिटी बनेगा, ठीक है ना। और लोन गिवन ये क्या होगा? ये एसेट्स होगा। अगर हम लोन देंगे तो क्या होगा? अब इन दोनों के ऊपर क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है वो लोन के आगे ही लिखा हुआ होता है हमेशा लगभग। अगर लोन के आगे नहीं लिखा ना तो एडजस्टमेंट में दे देगा, तब तो वो नॉर्मल बन जाएगा हमारे लिए, ठीक है। अब इसके अंदर दो पार्ट हो सकता है सर, दो पार्ट क्या हो सकता है इसके अंदर? जी इसके अंदर दो पार्ट हो सकता है, या तो आपने फुल इंटरेस्ट नहीं दिया, इसमें इंटरेस्ट क्या करेंगे बताओ? देंगे, लोन लेंगे तो इंटरेस्ट देंगे ना इंटरेस्ट, तो इसके अंदर full interest, interest not given, इसके अंदर पूरा इंटरेस्ट हमने नहीं दिया। और ऐसा भी हो सकता है क्या, आप सोच के बताना कि हमने थोड़े से इंटरेस्ट दे रखे हैं, हो सकता है नहीं हो सकता पॉसिबिलिटी, हमने थोड़े से इंटरेस्ट दे रखे हैं और थोड़े से बाकी रह गए, तो जो बाकी रह गए थोड़े से पार्ट वो क्या माना जाएगा? एडजस्टमेंट और आउटस्टैंडिंग, उसकी एंट्री हम करेंगे यहां पे। या हो सकता है हमारा पेड पार्टली, पार्टली का मतलब जानते हो? पार्टली पेड, पार्टली में कितना होता है?
बताओ। हाफ, ट्वेंटी परसेंट भी तो हो सकता है, कुछ भी, मतलब पूरे से कम, दस परसेंट बीस परसेंट जितना भी दिया है हमने, ठीक है। चलिए एक एग्जाम्पल लेंगे, फिर इसका हम देखेंगे ट्रीटमेंट। वैसे तो देखो जब कभी भी लोन होगा, फुल आउटस्टैंडिंग होगा, तो इसकी एंट्री दो जगह जाएगी। सर दो जगह कहाँ लेके जाएँगे? एक चला जाएगा लाइबिलिटी है ना, और एक चला जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के, बताइए डेबिट साइड खर्चा तो है ही है भाई, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस। दूसरा कहाँ चला जाएगा? बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में। एडजस्टमेंट तो दो जगह जाना है। अब अगर पार्टली होगा तो इसका भी सेम होगा, इसका भी सेम होगा, एक चला जाएगा हमारा प्रॉफिट एंड लॉस में और एक चला जाएगा बैलेंस शीट में। लेकिन यहाँ पे आपको थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा कि कितना भेजना है, माइनस प्लस करके, ठीक है। एग्जाम्पल देखिए, एग्जाम्पल लेते हैं एक, मान लेते हैं कि मैंने, मैं दो लोन लिखूँगा, एक इसके लिए और एक इसके लिए, ठीक है, या दोनों के नीचे अलग-अलग एग्जाम्पल ही ले लेंगे, जगह है तो दोनों के लिए अलग-अलग एग्जाम्पल ले लेंगे। बताओ ये क्या बनाया मैंने? ट्रायल बैलेंस बनाया। इधर क्या होता है, इधर क्या होता है, मैंने लिखा दस परसेंट या दस से ज्यादा सिंपल ले लेते हैं, बारह परसेंट लोन। क्या लिखा मैंने? बारह परसेंट लोन। अब मैं लाइबिलिटी वाला करके चल रहा हूं, ये है हमारे लिए क्या, लाइबिलिटी। लाइबिलिटी वाला पार्ट लेके चल रहे हैं, तो लाइबिलिटी में मैंने लिखा एक लाख रुपए। और आपको कोई एडजस्टमेंट दूर दूर तक नहीं गिवन, कोई एडजस्टमेंट नहीं गिवन, कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं गिवन। तो इसका मतलब क्या समझें कि इस लोन के ऊपर ब्याज हमने पेमेंट नहीं किया है। पेमेंट अभी तक किया है या नहीं किया? नहीं किया है। तो कितने रुपए ब्याज बन रहे हैं यहाँ पे? तो बारह हजार रुपए कहाँ दिखा दोगे? प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड। एक कहाँ दिखा दोगे? बैलेंस शीट के। ये समझ में आया आपको? ऐसा भी हो सकता है कि मैं इसके अंदर डेट डाल दूँ। जब अब मैं इसके अंदर डेट डालूँगा ना, सपोज करो मैंने डेट डाल दिया एक दस दो हजार बीस, तो इसका मतलब पता है क्या होगा? ये लोन मैंने इस तारीख में लिया है। समझना बात, इसके अंदर अगर मैंने डेट डाल दिया तो इसका मतलब क्या है, ये लोन कब लिया गया? एक दस दो हजार बीस, और हमें इकतीस मार्च दो हजार इक्कीस तक का हिसाब किताब तैयार करना है। अब बताओ इंटरेस्ट कितना निकलेगा?
छह महीने का निकलेगा। और छह महीने का कितना होता है? छह हज़ार रुपए होगा। निकालना आता है ना छह महीने का? तो अब छह महीने का छह हज़ार एक चला जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड में, एक बैलेंस शीट में। तो आपने समझना है, अगर डेट दे दिया तो डेट के अकॉर्डिंग, और डेट नहीं दिया तो पूरे साल का। चलो अब बताना, मेरा अकाउंटिंग है 31 मार्च 2021 का, और एग्जामिनर बड़ा चालाक है, उसने लिख दिया 31 तीन 2021। अब लोन किस दिन लिया है और बनाना कब के लिए अकाउंटिंग है? 31 मार्च 2021 तक का ही बनाना है, मैं बता रहा हूं आपको, ठीक है। लोन किस दिन लिया, अकाउंटिंग कब तक की करनी है? 31 मार्च 2021। क्या अब ब्याज निकलेगा इस पे? ब्याज निकलेगा? अगर जो बच्चा बोलता है ब्याज निकलेगा तो कितने दिन का निकलेगा या महीने का निकाल पाओगे? तो इस पे ब्याज नहीं कैलकुलेट होगा। समझ में आई बात? अब ये एडजस्टमेंट का पार्ट ही नहीं रहा। हाँ, अगले साल होगा तो अगले साल का क्या लेना, अगले साल भी आपको ग्यारहवीं में थोड़ी ना रहना है, अगले साल तो बारहवीं में रहोगे। तो कुछ बच्चे अगले साल का भी सोच लेते हैं, तो उसका मत सोचो, ठीक है ना। तो अगले साल का निकलेगा लेकिन इस साल नहीं निकलेगा। तो इस डेट का काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा जो कि ब्रैकेट में आपको गिवन होगा। सर ब्रैकेट में अगर नहीं देता कहीं और भी हो सकता है, हाँ हो सकता है ना, नीचे एडजस्टमेंट में लिख देगा लोन टेकन, टेकन ऑन कब लिया गया, 31/3/2021, ऐसे लिख देगा वो। तो ये जानकारी क्या है? ये जानकारी आपको ये बता रहा है कि लोन हमने कब लिया है। समझ में नहीं आ रहा आपको मेरे हिसाब से, आ रहा है नहीं आ रहा? इस जानकारी से क्या है, इसका मतलब क्या है, लोन हमने, तो ये जानकारी या तो ब्रैकेट में देगा या फिर एडजस्टमेंट में देगा। समझ में आई बात आपको? तो मैं इस जानकारी को बाहर भी दे सकता है, इसको डेट कम कर देते हैं हम, एक दस दो हजार इक्कीस कर देते हैं, ठीक है, एक दस दो हजार इक्कीस, या तो यहां हो सकता है या फिर वेदर आपको एडजस्टमेंट में हो सकता है। इस सिचुएशन में आंसर क्या आएगा, बीस करते हैं, बीस। इस सिचुएशन में आंसर क्या आएगा, छह महीने का ब्याज निकलेगा, तो छह हजार रुपए यहां चला जाएगा, है कि नहीं, और छह हजार रुपए लाइबिलिटी में। पहला पार्ट कंप्लीट, बताइए समझ में आया कि नहीं आया? आ गया समझ में? ठीक है। हिडन एडजस्टमेंट कहां होगा, समझ में आ रहा है, ट्रायल बैलेंस के अंदर इंफॉर्मेशन गिवन होगा। अब चलिए आते हैं इसके एग्जाम्पल के लिए, पार्टली वाला।
चलिए अब मैंने लिखा 12% लोन और अगेन एग्जाम्पल सेम एक लाख रुपए, समझे बात। और मैंने यहाँ इंटरेस्ट लिखा, इंटरेस्ट दो हजार रुपए। तो इससे क्या मतलब समझे? इससे मतलब है जब कभी यहाँ इंटरेस्ट लिखा हुआ होता है तो इसका मतलब दो हजार रुपए का पेमेंट हो चुका है, पेमेंट हो चुका है। टोटल क्या हमें इस पे ब्याज कितने, कितने टाइम के लिए निकालेंगे जब कुछ ना जानकारी हो तो? पूरे साल के लिए। पूरे साल के लिए निकालेंगे तो कितना बनेगा? बारह। बारह में से कितना दे चुके हैं तो आउटस्टैंडिंग की कितने की बात होगी? दस हजार की। समझ में आ रही है बात आपको? तो यहाँ पे एक तो पी एंड एल में भी चला जाएगा, तो प्रॉफिट एंड लॉस में भी जाएगा डेबिट साइड में, और बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में भी चला जाएगा, है ना, लाइबिलिटी में भी चला जाएगा। दोनों में बताओ प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में टोटल कितना जाएगा? मेरे वर्ड को समझना, टोटल बारह हजार। दो पुराने वाले छोड़ दोगे क्या? वो भी तो लिखेंगे। मैंने क्या बोला, टोटल कितना जाएगा? दो पुराना और दस नया, टोटल बारह। लाइबिलिटी में कितना जाएगा टोटल? दस हजार। टोटल लाइबिलिटी में क्या जाएगा हमारा? दस हजार। समझ में आ रही है आपको बात? सेम अगर मैं इसके ब्रैकेट में डेट लिख दूँ, इसके ब्रैकेट में अगर मैं डेट लिख दूँ, मान लेते हैं डेट इसके ब्रैकेट में लिख देते हैं एक दस दो हजार बीस। अब बताइए,
चार हजार लाइबिलिटी में जाएगा और पी एंड एल में जाएगा
बिल्कुल सही चार हजार, क्योंकि टोटल ब्याज बन रहा है छह हजार, छह हजार में से दो हजार का तो पेमेंट हो चुका है, तो पी एंड एल में तो टोटल ही जाएगा, और यहाँ छह।
चार हजार।
और कुछ बच्चों का ये कंफ्यूजन रहता है, सर ये बारह अगर वो ब्याज को निकालते निकालते लोन ही भूल जाते हैं लिखने के लिए, तो ये गलती मत करना। ये लोन आएगा या नहीं आएगा लाइबिलिटी में? आएगा। ये सिर्फ दिखावे के लिए नहीं दे रखा आपको, इसको भी लाइबिलिटी में दिखाना है और इसके ऊपर के ब्याज को भी दिखाना है। और कुछ बच्चे फिर बोलते हैं सर इसमें ऐड करके दिखा दे के, नहीं नहीं, आउटस्टैंडिंग को आप बैलेंस शीट में, मैं एक एग्जांपल भी दिखा देता हूं आपको कैसे करना है। मैं लिखूँगा ट्वेल्व परसेंट लोन और ये तो एक लाख जी आउटस्टैंडिंग है, जो भी बोल रहे हो चार हजार, तो मैंने चार हजार ऐसे दिखाना है अलग अलग। समझ में आई बात आपको? प्रॉफिट एंड लॉस में कैसे दिखाओगे जी? प्रॉफिट एंड लॉस ये रहा हमारा, इंटरेस्ट सबसे पहले ट्रायल बैलेंस वाला उठा के हम रख देंगे दो हजार और इसमें ऐड कर देंगे आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट कितने, चार हजार, पी एंड एल में लो आगे छह हजार। समझ में आई बात आपको कैसे करना है? तो यहाँ पे एडजस्टमेंट हमारे दो तरीके से हो सकते हैं हिडन एडजस्टमेंट के अंदर भी, और हिडन एडजस्टमेंट में होगा तो प्रॉफिट एंड लॉस में क्या चले जाएगा डेबिट साइड में, और क्या आएगा टोटल इंटरेस्ट आएगा यहाँ पे, है ना। इसमें कौन सा आएगा टोटल, यानी ओल्ड प्लस न्यू। मैंने ऐसे नाम दे दिया, ऐसा कोई नाम है नहीं, आपकी किताब में ढूंढोगे तो नहीं मिलेगा। तो ओल्ड का मतलब ट्रायल वाला और न्यू का मतलब जो आपने निकाला है, ठीक है ना। और बैलेंस शीट में चला जाएगा हमारा एज अ आउटस्टैंडिंग के नाम से इंटरेस्ट। कौन से वाला जाएगा, न्यू या ओल्ड? न्यू वाला। न्यू समझ रहे हो ना किसको बोल रहे हैं, जो आप कैलकुलेट कर रहे हो वो न्यू है। क्लियर? तो ये तो था हिडन एडजस्टमेंट जब लोन टेकन होगा। सेम ऐसे लोन गिवन भी हो सकता है। तो लोन जब गिवन होगा तो ऐसे सिचुएशन में देखो, एक बच्चा पूछ लेता है कई बार मेरे से, सर अगर मान लो यहाँ पे ब्याज बन रहा है छह हजार, छह हजार और हमने पेमेंट सात हजार कर दिया हो तो पहली बात तो किसी को ज्यादा पैसे देने का, अगर उसे इतना ही पैसा है कि लोन लेके ज्यादा ब्याज पेड, पेड कर रहा है तो लोन क्यों लिया उसने भाई, पहली बात तो ऐसा केस होता नहीं, लेकिन एग्जामिनर दे दे तो ऐसे सिचुएशन में टोटल ब्याज कितना, छह, पेमेंट कितना किया सात, तो एक हजार एडवांस, फिर एक हजार रुपये माइनस हो जाएगा और कहां पहुंच जाएगा, बैलेंस शीट के एसेट्स में प्रीपेड के नाम से, ठीक है ना। होगा नहीं वैसा केस, लेकिन आपने समझ में रख, याद रखना है कि ऐसा हो सकता है तो हम कर देंगे अगर हुआ तो। चलिए यहां पे भी हो सकता है, या तो हमने फुल अमाउंट नॉट रिसीव, हाँ जी, जब इंटरेस्ट हमें रिसीव नहीं होता ना तो इसका बहुत ही एक एडवांस नाम बोल लो, एक सिंपल नाम बोल लो, क्या होता है जब कभी इंटरेस्ट रिसीव नहीं होता या इनकम कमा लिया और वो रिसीव नहीं हुआ, इसको बड़े ही एक सिंपल नाम से बोला जाता है। किसी को याद है? एक्रूड वर्ड लगाया जाता है, ठीक है ना, एक्रूड इंटरेस्ट या फिर एक्रूड इनकम भी बोल देते हैं। क्लियर? अब ऐसे ही यहां पे हो सकता है, सेकंड पार्ट की बात करें तो पार्टली, पार्टली नॉट रिसीव। मेरे हिसाब से आप समझ गए होंगे इसका एडजस्टमेंट क्या होना चाहिए। दो जगह जाएगा इसका, क्योंकि ये हमारे लिए इनकम या खर्चा, ये हमारे लिए इनकम, तो प्रॉफिट एंड लॉस में कहां ले जाएं? क्रेडिट साइड। बिल्कुल सही जवाब, प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट साइड में चला जाएगा। और ये वाला बताएं इनकम खर्चा, एसेट्स, बिल्कुल सही, ये चला जाएगा एसेट साइड। अब ये एडजस्टमेंट कैसे हो सकता है, इसका भी एक एग्जांपल नीचे लिख देता हूं। वैसे तो इससे भी काम चलाया जा सकता है, लेकिन थोड़ी मेहनत कर लेते हैं।
मैंने लिखा है यहाँ पे 12% इन्वेस्टमेंट, अब लोन नहीं होगा, अब वर्ड लोन को बदल के क्या कर देंगे, इन्वेस्टमेंट भी हो सकता है और साथ के साथ लोन भी हो सकता है। अब कुछ भी हो, होगा तो डेबिट में ही, ठीक है ना। इन्वेस्टमेंट हो सकता है और क्या हो सकता है, लोन। अगर डेबिट में है तो हमने दिया है भाई किसी को। अब इसके बाद कोई जानकारी है नहीं तो इसका मतलब समझेंगे, अच्छा एक लाख रुपए पे हमें ब्याज मिलना था कितना, जो कि नहीं मिला। अगर मिलता तो कहां दिखता, ट्रायल बैलेंस के अंदर, ठीक है, नहीं मिला तो सिंपल सी बात है, जब हमें ब्याज मिला ही नहीं तो मिल जाएगा, इसलिए यहां पे दिखा देंगे कहां, क्रेडिट साइड में, और ये आ जाएगा बारह हजार, और बैलेंस शीट के एसेट साइड में भी आ जाएगा कितने अमाउंट, किस नाम से, बैलेंस शीट के एसेट्स में एक्रूड इनकम या इंटरेस्ट की बात हो रही है तो बेहतर है कि आप दिखाएं एक्रूड इंटरेस्ट। समझ में आई बात आपको? और पी एंड एल में किस नाम से आ जाएगा, सेम लिख दो आप एक्रूड इंटरेस्ट के नाम से। कहां, पी एंड एल के क्रेडिट, समझे? अगर इसके अंदर डेट हो तो क्या उसका मतलब समझते हैं डेट से हम, कि किस दिन ये इन्वेस्टमेंट करा था हमने, किस दिन ये इन्वेस्टमेंट किया गया था, यही समझेंगे, ठीक है ना। क्लियर है यहां तक? चलिए पार्टली वाले केस के अंदर क्या हो सकता है, इसका भी करके दिखाऊं क्या कैसे होगा, डेट डाल के दिखा दूं या समझ में आ जाएगा? ये आ जाएगा। अब पार्टली वाले की बात करते हैं। पार्टली वाले की बात करें तो यहां पे भी क्या होगा, प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट साइड, और दूसरा कहां चला जाएगा, बैलेंस शीट के एसेट साइड, बैलेंस शीट के एसेट साइड। सर अब इसका एग्जाम्पल क्या होगा, सिंपल देखिए इसका एग्जाम्पल, इसका एग्जाम्पल देखिए, इसका एग्जाम्पल होगा जैसे सपोज करिए मैंने लिखा twelve percent, twelve percent investment, एक लाख, इंटरेस्ट पांच हजार। आप देख रहे हैं लोन है डेबिट में तो इंटरेस्ट कहां होगा, क्योंकि इनकम तो क्रेडिट ही होता है ना, और ऐसे डेबिट होता है। इसका मतलब क्या समझे कि भाई इसके ऊपर हमें ब्याज मिलना कितना चाहिए, बारह हजार, जिसमें से मिल चुका है या नहीं मिल चुका, कितने मिल चुके हैं, पांच हजार। अब एडजस्टमेंट बन गया ये, क्योंकि बारह में से अगर पांच अगर मिल चुके हैं तो कितने का एडजस्टमेंट बनेगा, सात हजार रुपए का एडजस्टमेंट बनेगा। और ये सात हजार रुपए कहां दिखाएंगे बताओ, एक तो प्रॉफिट एंड लॉस के, लेकिन प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट साइड में बताओ ये पुराने वाला इंटरेस्ट दिखाएंगे या नहीं दिखाएंगे? ये भी दिखाएंगे और सात हजार ऐड करके दिखा देंगे। और दूसरी एंट्री कहां चली जाएगी आपके, कितने रुपए? सात हजार। कितने रुपए? सात हजार। तो यहां पे भी एडजस्टमेंट आ जाएगा। फिर से वही बात कर दूंगा, ओल्ड प्लस न्यू, और यहां पे आ जाएगा सिर्फ न्यू। तो ये कौन सा एडजस्टमेंट है? सिंपल सा एडजस्टमेंट, हिडन एडजस्टमेंट। तो देखने में बड़ा लग रहा है लेकिन समझने में तो आपको पता ही है कितना आसान था ये। तो आप फटाफट से इसको नोट करिए। इसके बाद एक और एडजस्टमेंट देखेंगे हम गुड्स यूज का। गुड्स यूज जब कर लेते हैं तो क्या होता है हमारा, वो भी इससे भी आसान है वो तो।